असलाम अलेकुम वेलकम वेक टू माई यूट्यूब चैनल आप देख रहें किचन वित कोसर और किचन वित कोसर में आज देगी आलू गोश बनने लगा है तो देगी आलू गोश के लिए जो चीजे चाहिए मैं आपको बताती हूं मैंने बीफ लिया है 700 गिराम और ये मैंने सुखमिश पॉडर लिया है 1 Tb. गड़न दिया पॉडर मिर्चे अपने टेस के साब से रखें और नमक लिया है 1 Tb. नमक भी आपने टेस के साब से रखें और चार हरी मिर्चे बारी चॉप कर लिए हैं गरम साला 1 Tb. हल्दी 1 Tb. जीरा 1 Tbn और देखें दो बड़ी लाचि और ब्रईयों और दो मेन enable दाल चीनी के पीश लिए तोस्ब से पहले हम पैस प्याज पर करेंगे और All the बंड के अदर डर बढ़ में बढ़ा आन अब बढ़ा ऑड़ेलंए सुन्धम के अनदर फ्राई के लिए सखें के तो intriguing अब दीकर अगे आ accessible और देख़ें наших भलाग करूं हमारा फ्राई हो चुका है बस थोड़ा सा और कर लेते हैं अब इसमें डाल देंगे जीरा और गरम मसाला दाल चीनी और बड़ी लाइची और इनको करेंगे थोड़ा सा हम फ्राई ताकि अच्छी सी खुश्बू आज़ा इसके अंदर दाल चीनी की और इलाइची की अब डाल देंगे इस मसाले पानी डाल देंगे आदा कप ताकि मसाले जले ना आप चाहें तो एक प्याली में मसाले और पानी मीक्स करके रख सकते हैं तो इस तरह जलते भी नहीं है हरी मिर्च से डाल देंगे इसके अंदर हल्दी डाल देंगे इसके अंदर अब डाल देंगे इसके अंदर हम गोश्ट गोश्ट मैंने लिया है बगर हड़ी का साफ गोश्ट लिया है मैंने और इसको मिक्स टीमाटर जाई छब्सcha cummat него तीन नेयु और कमरें टीमाटर हैं Q1,D of आपको शारी जम्सक्राप गखा टाल नहाला है encode नहीं लगए में। एद़ तर लकॉरात चीमाटर वरा उद टोड़ाइब अन्दर, फिर फ्रीमके दालें के लिए जम्सेड़ है तो इसमें गेस बननी नीचे हो जाती है तो 20 मिनट के लिए लगाया था मैंने और जब नीचे हो जाए तो आपने तब खोलना है क्योंकि गेस खतम हो जाती है पहले आपने बिल्कुल भी नी खोलना और 20 मिनट में बहुत अच्छा सा गोश्ट गल गया है अगर थोड़ी बहुत कसर है तो यह हम जब आलू डालेंगे तो यह गल जाएगा क्योंकि इसमें थोड़ा पानी भी है और देखें बहुत अच्छा सा गोश्ट गल चुका है बस इतनी कसर बाकी है कि यह पानी खुश्च होगा तो एकदम पर्फेट गला होगा यह और अब मैं डाल दूँगे इसमें आलू और यह लस्टन वन टाइम रिस्पून यह डालेंगे इस टाइम और इसको करेंगे मिक्स और इसको मैं कवर कर दूँगी जब तक आलू गल नहीं जाते और आलू देखें हमारे तकरीबन गलने वाले हैं पानी भी खुश्क होने वाला है एकदम पर्फेक्ट जा रहा है हमारा देगी कोर्मा देगी आलू गोश कोर्मा हमारा एकदम पर्फेक्ट जा रहा है और देखें यह बस भुनाई पर है तो इसकी में कर लेती हम भुनाई बस एक से दो मिनट इसके हमने भुनाई करनी है बड़े इत्यास से चमच लाना है आलू कोई भी ना तूटे आलू गल चुके है और पाने डाल देंगे इसके अंदर दो गलास शोरबा आप अपनी मर्जी का रख सकते हैं दो गलास फाइन डाल दें तीन गलास फाइन डाल दें जितना आपको पसंद हो और इसके मैं कवर कर दूँगी गरम मसाला डाल कर तो गरम मसाला डाल देते हैं गरा मसाला आपने शौर्भा दालने के पाथ डालना शौर्भा दालना और धनी लाघा बचा लिया लिया है और थोड़ा सगी चम्चा चला कि इसके कवर कर दूँगे निए 20 मिनट के लिए 20 मिनट हो चुई है और बहुत अच्छा सा ONE तयार होगया है और बाकी जो हरा धनी आदा था हरी मिर्चे थी वो भी डाल देते हैं इसके अंदर क्योंकि बाद में डालने से भी बहुत अच्छी खुश्बू आती है और इसको में डिशाउट कर लेती हूँ और यह देखें बहुत जबर्दसा देगी आलू गोश हमारा रेड़ी हो गया है आपने इसी तरह में रेसिपी फॉलो करनी है में रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शियर जरूर करें सबस्क्राइब नहीं किया तर सबस्क्राइब जरूर कर दें साथ बैल आइकन के बटन क क्लिक कर दें और मुझे फीडबेक में जरूर बताइएगा कि आपका आलू गोश कैसा बना है दूआ में याद रखिएगा मिलते ही नए रेसिपी के साथ अल्ला हाफिज